करंट अफेयर्स आप सभी जानते हैं कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप देखिए कि सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, स्टेट PCS की बात कर लीजिए, या आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम होते रहते हैं आपके, तो इनमें अच्छी खासी संख्या में करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस आते हैं। और आप देखते होंगे कि महीने भर में जितनी भी घटनाएँ घटती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, इन पर हम लोग बात करते रहते हैं। और पिछली क्लास में आप देखिए जून 2022 में जो भी घटनाएँ घटी थी उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए कौन-कौन से क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हो सकते थे, उन पर एक ओवरव्यू हम लोगों ने बात कर ली थी। आज हम लोग जुलाई 2022 में जो घटनाएँ घटी हैं उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन्हें एक-एक करके देख लेते हैं। और मंथली करंट अफेयर्स के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है जिसमें आप देखेंगे 2021 के भी 12 महीने के आपको वहाँ क्लासें मिल जाएंगी। और उसके बाद आप देखिए जनवरी से लेकर जून तक की 2022 की ये भी क्लासें आपको वहाँ मिल जाएंगी, वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। चलिए तो जुलाई महीने की कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं उन्हें हम लोग देखते हैं एक एक करके। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? डॉक्टर डे की बात हो रही है। 1 जुलाई, 3 जुलाई, 30 जुलाई या 28 जून को। तो इस बात को तो आप सभी जानते हैं कि 1 जुलाई को आपका राष्ट्रीय चिकित्सक डे मनाया जाता है, डॉक्टर डे मनाया जाता है। और एक तरह से आप देखिए कि देखिए आप सभी को मालूम भी है कि पृथ्वी पर मानव का भगवान कहा जाता है डॉक्टरों को। और आप देखिए कि अलग-अलग देशों में यह दिवस अलग-अलग तिथियों को मनाया जाता है और भारत में आप देखिए कि 1 जुलाई को मनाया जाता है। और इस खास दिन पर आप देखिए पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री विधान चंद्र राय को भी याद किया जाता है, क्योंकि विधान चंद्र राय देश के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी होने के साथ-साथ एक चिकित्सक भी थे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, 1 जुलाई। और इस बार की थीम क्या रखी गई है, family doctors on the front line, इस बार की थीम रखी गई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किसे भारत के सबसे बड़े गैस संस्थान गेल के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? लोकेश भारद्वाज, राजेंद्र त्रिपाठी, संदीप गुप्ता या मनीष धनकर। इसमें कौन होंगे? तो आप देखेंगे कि इसमें होंगे आपके संदीप गुप्ता। कौन? संदीप गुप्ता।
और गेल के बाद अगर हम लोग कर रहे हैं किसकी, तो आप सभी जानते हैं कि पेट्रोलियम बिजनेस कंपनी है और इसकी स्थापना आप देखेंगे उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी और नई दिल्ली में आप लोगों को इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारतीय मूल के व्यक्ति फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के नए अध्यक्ष बने हैं? एफ ए टी एफ के कौन अध्यक्ष बने हैं नए? टी राजा कुमार, बी कह रहा है आपसे कि M Vijay Shankar, R J Chaturvedi, D Singh Bhama. तो आप देखेंगे इसमें टी राजा कुमार होंगे। क्या होंगे? टी राजा कुमार। और भारतीय मूल कहने का मतलब होता है कि इनके परिवार का संबंध भारत से रहा है और अभी ये बाहर विदेशों में विदेशी नागरिकता इन्हें मिल चुकी है, वहीं रह रहे हैं। और fine-, financial action task force की बात करें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी, उन्नीस सौ नवासी में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, एयर लेपिड किस देश के चौदहवें प्रधानमंत्री बने हैं? नाइजीरिया, इजराइल, सिंगापुर या न्यूजीलैंड? तो आप देखेंगे कि ये इजराइल के बने हैं। कहाँ के? इजराइल के आप लोगों को देखने को मिलेंगे, इजराइल के बने हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। जेरूसलम इसकी राजधानी आपको देखने को मिलेगी इजराइल की, और मिडिल ईस्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा एक कंट्री, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2022 का खिताब जीता है? अदिति वर्मा, वर्षा जैन, सिनी शेट्टी, आयुषी माथुर। तो आप सभी जानते हैं कि सिनी शेट्टी ने जीता है, तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व चॉकलेट दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व चॉकलेट दिवस की बात हो रही है, चार जुलाई, छह जुलाई, सात जुलाई या नौ जुलाई को? तो आपको बता दूँ कि ये सात जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाते हैं इसे? सात जुलाई को मनाया जाता है आपका विश्व चॉकलेट डे। और आपको जानकारी होनी चाहिए कि इस दिवस को यूरोप में सन 1550 में पहली बार सात जुलाई को मनाया गया था, जिसके बाद दुनिया भर में देशों में यह दिवस मनाया जाने लगा। और प्रतिवर्ष इस दिवस के मौके पर लोग चॉकलेट खाकर एक इसे एक दूसरे में बांटकर खुशियां मनाते हैं। और आप देखिए, कोई भी त्यौहार मनाया जाता है, कोई दिवस मनाया जाता है, तो उसका उद्देश्य साफ होता है। और हमारे आप देखिए, हमारे यहाँ कई त्यौहार मनाए जाते हैं हमारे भारत में एकता को बनाए रखने के लिए, लेकिन आजकल आप देख रहे हैं कि अलग ही एकता चल रही है। फिलहाल इसमें आप लोग सात जुलाई याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय को दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन में फोर्स कमांडर नियुक्त किया गया है। विनय चौधरी, मोहन सुब्रमण्यम, गोपाल शेखावत, राजपाल सूर्यवंशी। तो इसमें आप देखेंगे मोहन सुब्रमण्यम। कहाँ? मोहन सुब्रमण्यम। यहाँ संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है तो इसके बारे में भी बता देते हैं। यूनाइटेड नेशंस, यूएन की बात हो रही है। और आप सभी जानते हैं कि इंटर ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। और दक्षिण सूडान आपको देखने को मिलेगा, ये आपका नॉर्थ अफ्रीका महाद्वीप में देखने को मिलेगा। जूबा इसकी राजधानी है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे शिंजो आबे का सड़सठ उम्र वर्ष की उम्र में इनकी हत्या कर दी गई थी? आपको मालूम होगा। तो ऑस्ट्रेलिया, जापान, फ्रांस और आप देखें जर्मनी। तो आपको मालूम है कि जापान, जापान के प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे। और एक बात और याद रखिएगा, ये जापान वही है जिस पर आप देखते हैं कि 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के समय परमाणु बम गिराए गए थे। शिंजो आबे का जन्म आप देखेंगे 21 सितंबर उन्नीस सौ चौवन में हुआ था और 8 जुलाई 2022 में इनकी हत्या कर दी गई थी। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और भारत के अच्छे मित्र भी रहे हैं और भारत के और जापान के रिश्तों में अच्छा इन्होंने एक पहल की थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 11 जुलाई, 12 जुलाई, 10 जुलाई और 8 जुलाई। तो आप सभी जानते हैं कि 11 जुलाई को मनाया जाता है। और जो हमारा पड़ोसी चाइना है ना, वो आप देखते हैं कि आपका किसमें जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य है। और आप देखते हैं कि दूसरे नंबर पर भारत का स्थान आता है। चाइना से आप देखिए लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, 5 राज्यों की सीमा लगती है आपकी, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इस दिवस को प्रतिवर्ष 11 जुलाई को दुनिया में बढ़ती आबादी के प्रति जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। और इस बार की थीम आपकी क्या रखी गई है? A world of 8 billion towards and towards a resilience future for all, harnessing opportunities and ensuring rights and choice for all रखी गई है इस बार की थीम। तो याद रखिएगा 11 जुलाई को आप लोग विश्व जनसंख्या दिवस मनाते हैं कि इस जनसंख्या पर एक तरह से कंट्रोल रखा जा सके, समझ रहे हैं। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा इसके बारे में।
ग्यारह जुलाई को। और आप देखेंगे ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ सतासी को पृथ्वी की जनसंख्या पाँच अरब पहुंच चुकी थी। और इस विशेष दिन के को मनाने के लिए उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की परिषद ने जनसंख्या के मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का ध्यान आकर्षित करने के लिए ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में नामित किया था। और इस तरह ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ नब्बे पहला विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, उन्नीस सौ नब्बे में पहली बार मनाया गया था। किस टेनिस खिलाड़ी ने हाल ही में विंबलडन दो हज़ार बाईस में पुरुष एकल का खिताब जीता है? बताइए। A Rafael Nadal, Daniil Medvedev, Novak जोकोविच, Roger Federer. तो ये आप देखेंगे नोवाक जोकोविच, जोकोविच होंगे। इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ठीक है, किस भारतीय सुंदरी ने मिसेज यूनिवर्स डिवाइन दो हज़ार बाईस का खिताब जीता है? तो इसमें आप देखेंगे कि राधिका गुप्ता, सुस्मिता राव, पल्लवी सिंह, अदिति पांडे। तो इसमें आप देखिए पल्लवी सिंह, क्या पल्लवी सिंह, आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस पुरुष खिलाड़ी को, किस पुरुष खिलाड़ी को जून दो हज़ार बाईस के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? Jonny Bairstow, Hardik Pandya, Daryl Mitchell और बेन स्टोक्स। तो याद रखिए इसमें जॉनी बेयरस्टो होंगे। और आईसीसी की बात करें तो आप सभी जानते हैं किसकी बात हो रही है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है। पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ में इसकी स्थापना हुई थी और दुबई यूनाइटेड अरब अमीरात में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन प्राइमरी एजुकेशन में केंद्र की नई शिक्षा नीति लागू करने वाला प्रथम राज्य बना है? पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड, असम। तो आप देखेंगे उत्तराखंड बना है। और वैसे आपको बता दूं कि उत्तराखंड के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था आपका उत्तराखंड। और ये कब की बात है? नौ नवंबर सन दो हज़ार की बात है। और आप देखेंगे कि इसकी सीमा चाइना से भी लगती है और नेपाल से भी लगती है। राज्यों में हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से लगती है। यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री आप देखेंगे आपके पुष्कर सिंह धामी हैं। विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में पांच सीटें आपको देखने को मिलेंगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जारी वर्ष दो हज़ार बाईस की ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है?
एक सौ अड़तीस बा, एक सौ पैंतीस बा, एक सौ तैंतालीस बा, एक सौ सत्ताईस बा। जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? एक सौ पैंतीसवां मिला है। भारत को एक सौ पैंतीसवां मिला है। और ये आप देखिए जारी वैश्विक आर्थिक मंच के वैश्विक लैंगिक भेदभाव अनुपात रिपोर्ट आप देखिए जारी की जाती है किसके द्वारा? डब्ल्यू ई एफ के द्वारा, वैश्विक आर्थिक मंच के द्वारा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा डब्ल्यू ई एफ के बारे में। और इसमें आप देखेंगे कि 146 देशों की सूची में भारत को 135वां स्थान मिला है और पिछले साल 156 देशों की सूची में 140वें स्थान पर था भारत। और ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार आइसलैंड दुनिया के सबसे अधिक लिंग समान देश के रूप में अपना स्थान बरकरार रखे हुए है। इसके बाद फिनलैंड, नॉर्वे, न्यूजीलैंड और स्वीडन। और भारत की स्थिति 135 भी है, यानी कि अच्छी नहीं है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में बात करें तो जनवरी 1971 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको स्विट्जरलैंड में देखने को मिल जाएगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस संस्थान में कैंसर के लिए जिम्मेदार जीन्स का पता लगाने वाला पीआई बोट नाम नामक उपकरण बनाया है? A IIT Madras, IIT Bombay, IIT Kanpur, IIT Kharagpur. तो इसमें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए किसमें? आईआईटी मद्रास में। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है इसमें। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रति वर्ष विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व युवा कौशल दिवस की बात हो रही है, 15 जुलाई, 13 जुलाई या फिर आप देखिए कि 18 जुलाई, 12 जुलाई। तो आप देखेंगे 15 जुलाई को आपका विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इस दिन को युवाओं से तरह तरह की स्किल्स के बारे में बात की जाती है, उनको आगे बढ़ाने की योजनाओं पर विचार होता है और इससे रोजगार के भी अवसर बढ़ते हैं। और याद रखिए संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने 2014 में हर साल 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाने का फैसला किया था, तो ये भी याद रखिएगा 15 जुलाई को वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस किसे भारत ने बांग्लादेश का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया है? ये आप सभी जानते हैं कि बांग्लादेश के बारे में बात होती तो 1971 में जो भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था ना, उस समय आपका बांग्लादेश आज़ाद हुआ था और उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। और आप देखिए पश्चिम बंगाल हो, असम हो, मेघालय हो, त्रिपुरा हो, मिजोरम हो, इन सभी राज्यों की सीमा बांग्लादेश से लगती है। अब्दुल महमूद, मुस्तफिजुर रहमान, जुबेर अल सफा, फारूक इकबाल। तो इसमें आप देखेंगे मुस्तफिजुर रहमान, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें।
अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष किस तारीख को नेशनल ने, नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? 15 जुलाई, 17 जुलाई, 18 जुलाई या 19 जुलाई को? क्या नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 18 जुलाई को आपका मनाया जाता है? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और नेल्सन मंडेला के बारे में बात करें तो 8 जुलाई 1918 में आप देखेंगे साउथ अफ्रीका में इनका जन्म हुआ था और आप देखेंगे कि 5 दिसंबर 2013 में इनकी डेथ हो गई थी। इन्हें अफ्रीका का आप देखिए दक्षिण अफ्रीका का पिता कहा जाता है, जिस तरह से गांधी जी को हम लोग कहते हैं, ठीक है, राष्ट्रपिता। तो 18 जुलाई को। और आपको बता दूं कि दक्षिण अफ्रीका के नेल्सन मंडेला ने जीवन भर शांति के लिए और रंगभेद के खिलाफ काम किया है। और इस दिवस को पहली बार 18 जुलाई 2010 को मनाया गया था, जब संयुक्त राष्ट्र ने नवंबर 2009 को आधिकारिक रूप से नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे की घोषणा की थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रतिवर्ष विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया जाता है? विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस ये आप देखेंगे कि 15 जुलाई, 17 जुलाई, 19 जुलाई और 21 जुलाई। तो ये 17 जुलाई को आपका विश्व अंतर्राष्ट्रीय दिवस न्याय दिवस मनाते हैं आप लोग। न्याय, न्याय होना चाहिए ना, न्यायपालिका आपके देश में देखने को मिलती है। और विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया जाता है आपका। और इस दिन को आप देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय न्याय और अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय के काम को मजबूत करने के लिए मनाया जाता है और आईसीसी भी आप लोग कहते हैं इसे। और इस बार की थीम क्या रखी गई है? Achieving social justice through formal employment रखी गई है। और वैसे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में अगर बात करें हम लोग आईसीसी के बारे में, तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास होना चाहिए। किसके बारे में? अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय के बारे में, ठीक है। और इसका उद्देश्य अगर आप देखिए तो आपराधिक, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय के माध्यम से अपराधों के एक तरह से आप देखिए खत्म करने के लिए इसका। और 17 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे को 120 देशों द्वारा रोम संविधि को अपनाया गया था, ठीक है। और 1 जुलाई 2002 को आधिकारिक तौर पर आईसीसी की स्थापना की गई थी, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की एक तरह से। 17 जुलाई इसमें लगाएंगे। किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी ने सिंगापुर ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है? बताइए इसमें क्या लगाओगे? ज्वाला गुप्ता, साइना नेहवाल और पीवी सिंधु और अश्विनी पोनप्पा। तो इसमें इसमें पीवी पीवी सिंधु देखने को मिलेगी, ठीक है। बैडमिंटन से जुड़ी हुई है खिलाड़ी हमारी।
कौन व्यक्ति हाल ही में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी सीईओ बने हैं? एनएसई की बात हो रही है, नेशनल स्टॉक्स एक्सचेंज की बात हो रही है। और आपको मालूम होना चाहिए कि उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें आप देखें आशीष कुमार चौहान, राधेश्याम गढ़वाल, वरुण कुमार शर्मा या जिग्नेश कुमार सिंह। तो आशीष कुमार चौहान होंगे इसमें, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य में भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत लॉन्च की गई है? पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड, केरल। तो आप देखिए कि ए कहाँ, राजस्थान में लॉन्च की गई है। और राजस्थान के बारे में वैसे आपको मालूम होना चाहिए कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान। वर्तमान में अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, कांग्रेस की सरकार है। और कांग्रेस की बात करते हैं तो बहुत पुरानी पार्टी है, 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप देखेंगे कि विधानसभा में 200 सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में आपकी 10 सीटें हैं और लोकसभा में 25 सीटें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। विधानसभा में 200 सीटें हैं यहाँ। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और राजस्थान में 18वीं अखिल भारतीय विधिक सेवा प्राधिकरण की बैठक के दौरान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कृत्रिम बुद्धिमत्ता संचालित देश की पहली डिजिटल लोक अदालत का शुभारंभ किया गया है। और राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की डिजिटल लोक अदालत को इसकी प्रौद्योगिकी भागीदार ज्यूपिटिस जस्टिस टेक्नोलॉजी द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है, ठीक है। तो इसमें आप लोग भी ऑप्शन लगा देंगे। क्वेश्चन हमारे सामने जारी वर्ष 2022 की हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारतीय पासपोर्ट को कौन सा स्थान मिला है? एक सौ इक्यासी संता माफ करिए इक्यासीवा, संतानवेवा और सत्तासीवा, या फिर आप देखिएगा आपका निन्यानवेवा। तो आप देखेंगे सत्तासीवा मिला है इसमें। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की बात हो रही है। तो एक सौ निन्यानवे देशों में भारतीय पासपोर्ट को सत्तासीवा स्थान मिला है और हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। और यहाँ पासपोर्ट धारक दुनिया के 60 देशों में बिना वीजा के जा सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए इस रिपोर्ट में हमेशा की तरह जापान पहले स्थान पर रहा है। और आपको बता दूं कि यहाँ के यहाँ के लोग एक सौ तिरानवे देशों में वीजा फ्री सफ़र कर सकते हैं। आप समझ रहे हैं? तो आप देखिए कि जापान टॉप पर है आपका। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारत की पंद्रहवीं और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है? तो आप देखिए कि रेखा नियमगिरी, सुशीला देवी, द्रौपदी मुर्मू और सीता राजकिरण। तो आपको मालूम है कि द्रौपदी मुर्मू बनी है। अभी हमारे देश में राष्ट्रपति चुनाव हुए थे और आपको मालूम होना चाहिए कि राष्ट्रपति के चुनाव में आपकी विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। और द्रौपदी मुर्मू का जन्म आप देखेंगे 20 जून उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। और उड़ीसा राज्य से, कहाँ? उड़ीसा राज्य से संबंध रखने वाली पहली महिला, ये माफ करिए, पहली राष्ट्रपति हैं उड़ीसा राज्य से, और हमारे देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी ये आप लोग जरूर बताइएगा, और पहली महिला प्रधानमंत्री हमारे देश की कौन थी ये भी आप लोगों को बताना है। तो इसमें आप लोग द्रौपदी मुर्मू लगाएंगे, ठीक है। प्रतिवर्ष विश्व शतरंज दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इंटरनेशनल चेस डे की बात हो रही है, ये कब मनाया जाता है? ये आप देखेंगे कि आपका 20 जुलाई, 22 जुलाई, 24 जुलाई, 18 जुलाई, तो ये आपका 20 जुलाई को मनाया जाता है। 20 जुलाई को अंत विश्व शतरंज दिवस के रूप में मनाते हैं आप लोग। और चौ-, 20 जुलाई उन्नीस, अट-, उन्नीस सौ चौबीस को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज संघ की स्थापना की गई थी और 20 जुलाई को यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस के रूप में मनाने का सुझाव दिया गया था। उन्नीस सौ छियासठ से हर साल 20 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस मनाया जा रहा है। यहाँ दो संगठनों का उल्लेख किया। एक तो आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप, किसकी? अंतर्राष्ट्रीय शतरंज संघ की स्थापना आप देखेंगे 20 जुलाई 1924 में पेरिस फ्रांस में हुई थी और स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग यूनेस्को की बात करें तो आप देखेंगे 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें ए ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। दिए गए अभी अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है? दीपिका पादुकोण, नित्या मेनन, या आप देखिए कि आपकी अनुष्का शर्मा, या आप देखिए अपर्णा बाल मुरली। तो इसमें अपर्णा बाल मुरली होंगी। इसमें क्या लगाओगे? डी ऑप्शन। क्या? D option. अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार अपर्णा बाल मुरली को मिला है, ठीक है। और आप देखें विजेताओं की घोषणा हुई है जिसमें सोरारई पोटियू के एक्टर सूर्या और अजय देवगन को film Tanhaji the unsung warrior के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड संयुक्त रूप से मिला है। इसके अलावा आप देखेंगे सोरारई पोटेउ की अभिनेत्री अपर्णा बाल मुरली को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है और पुरस्कार 2020 के लिए दिए गए हैं जो साल के अंत में एक समारोह में दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष मस्तिष्क दिवस ब्रेन डे किस तारीख को मनाया जाता है? वर्ल्ड ब्रेन डे 20 जुलाई, 22 जुलाई, 23 जुलाई, 25 जुलाई। ब्रेन दिमाग, बताइए इसमें एक ऑप्शन होगा, इसमें से चार में से कौन सही होगा वो बताना है आपको।
तो इसमें आप देखेंगे 22 जुलाई को मनाया जाता है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, 22 जुलाई, ठीक है। और आप देखेंगे कि ब्रेन डे को प्रतिवर्ष 22 जुलाई को दिमागी सेहत के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। आजकल आधुनिकता की दौड़ में तनाव और ज़िंदगी पर भारी पड़ रहा है और दौड़ भार भाग भरी ज़िंदगी में कई लोग जीवन से मुँह भी मोड़ने लगे हैं। आप देखें सुसाइड, आत्महत्याएं बढ़ गई हैं, तो इसीलिए आप देखिए इसे मनाया जाता है। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय ध्वज दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय ध्वज दिवस की बात हो रही है। 19 जुलाई, 21 जुलाई, 22 जुलाई, 24 जुलाई। तो आप देखेंगे ये मनाया जाता है आपका 22 जुलाई को पूरे भारत में। और इस दिवस को प्रतिवर्ष 22 जुलाई को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन 1947 में तिरंगे को भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाया गया था। और इस बैठक के दौरान यह प्रस्ताव प्रस्तावित किया गया था कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज समान अनुपात में गहरे केसरिया, सफेद और गहरे हरे रंग का क्षेत्रित रंग होगा। ठीक है, तो इसमें 22 जुलाई आप लोग लगाएंगे। कौन वाणिज्यिक वाहनों को इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला पहला राज्य बना है? इसमें आप देखेंगे कि आपका उत्तराखंड, दूसरा है आप देखिए कि हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। तो ये हिमाचल प्रदेश बना है। क्या? वाणिज्यिक वाहनों को इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला। और हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि इसकी राजधानी क्या है। हिमाचल प्रदेश की राजधानियां दो हैं, एक तो आप देखेंगे इसकी शिमला है और दूसरी आप देखेंगे धर्मशाला है। और इसे 25 जनवरी 1971 को राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे यहाँ के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं। और विधानसभा में अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें आपको देखने को मिलेगी यहाँ। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना से भी लगती है, ये भी आप याद रखिएगा। तो इसके बारे में ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। तो इसमें हिमाचल प्रदेश लगा देना आप लोग। अगला क्वेश्चन क्या है? कौन रानिल विक्रमसिंघे की जगह श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बने हैं? रानिल विक्रमसिंघे आपको मालूम होगा कि श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने चुके हैं। लेकामा मैथ्यूज, निवारा काल टेकर, दिनेश गुणवर्धने, नोवान सिम्फाला। तो इसमें आप देखें दिनेश गुणवर्धने होंगे। वैसे श्रीलंका के बारे में आप लोग जान लीजिए, हमारा पड़ोसी है। पाल पाक जल नमरू हो, मन्नार की खाड़ी हो, ये भारत श्रीलंका के बीच आपको देखने को मिलेंगे। और वैसे श्रीलंका को आपको मालूम होगा कि इसकी राजधानी क्या है, श्री जयवर्धनेपुरा कुट्टी विधायी राजधानी है, कोलंबो कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है। और आपको मालूम होना चाहिए कि इसे स्वतंत्रता कब मिली थी, 4 फरवरी 1948 में। एक गणराज्य कब बना था, 22 मई 1972 में। ठीक है, आर्थिक संकट से गुजर रहा है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? 20 जुलाई, तेईस जुलाई, पच्चीस जुलाई या अठारह जुलाई? किसकी बात हो रही है? राष्ट्रीय प्रसारण दिवस की बात हो रही है। तो ये तेईस जुलाई को मनाया जाता है। सी ऑप्शन आपका क्या? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, तेईस जुलाई। और तेईस जुलाई को इसलिए मनाते हैं क्योंकि आकाशवाणी का कायम आज ही के दिन तेईस जुलाई 1927 में किया गया था और इस वक्त सेवा का नाम भारतीय प्रसारण सेवा रखा गया था। तो तेईस जुलाई होगा इसमें। किसे टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन आइडिया का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? रविंद्र झा को या आशीष दिनकर को, शैलेश त्रिपाठी को, अक्षय कुमार, अक्षय मुंद्रा को? ये आप देखें किसको किया गया है, अक्षय मुंद्रा को, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि इकतीस अक्टूबर, इकतीस अगस्त 2018 में इन दोनों को वोडाफोन आइडिया टेलीकॉम कंपनी के रूप में बना दिया गया। और गांधीनगर में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। पहले आइडिया और वोडाफोन अलग-अलग हुआ करते थे। कौन हर घर जल योजना प्रमाणित भारत का प्रथम जिला बन गया है? कोटा राजस्थान, बुरहानपुर मध्य प्रदेश, आगरा उत्तर प्रदेश और गांधीनगर गुजरात। तो ये आपको देखने को मिलेगा बुरहानपुर मध्य प्रदेश। और वैसे मध्य प्रदेश के बारे में बात करें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। आगे चलकर आप देखेंगे एक नवंबर सन 2000 में इससे अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना दिया गया था। और जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य था आपका मध्य प्रदेश। अब आप देखते हैं कि राजस्थान पहले पर है, मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है। यहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं। और मध्य प्रदेश का जब हाईकोर्ट कहाँ देखने को मिलेगा? उच्च न्यायालय जबलपुर में। इसकी दो खंडपीठ हैं, एक तो आपको इंदौर में देखने को मिलेगी, दूसरी आप देखेंगे ग्वालियर में देखने को मिलेगी। इसकी सीमा पांच राज्यों से लगती है, आपकी लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रति वर्ष पूरे भारत में कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? कारगिल विजय दिवस की बात हो रही है, 26 जुलाई, 28 जुलाई, 21 जुलाई और 24 जुलाई। तो इसमें आप देखिएगा कि 26 जुलाई को पूरे भारत में कारगिल दिवस मनाते हैं आप लोग। और 1999 में जो कारगिल द्रास सेक्टर में पाकिस्तानी घुसपैठियों ने से भारतीय क्षेत्रों को वापस लेने के लिए भारतीय सेना के द्वारा ऑपरेशन विजय शुरू किया गया था। और कारगिल में युद्ध सैनिकों द्वारा किए गए बलिदान को याद रखने के लिए 26 जुलाई को हम लोग कारगिल दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, 26 जुलाई।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व Bank के नए मुख्य अर्थशास्त्री बने हैं? इंदरमीत गिल, राजीव देवा, अरुण जैन, जयेश ठाकुर। तो सबसे पहले तो आप लोग विश्व Bank के बारे में जान लीजिए। वर्ल्ड Bank की बात हो रही है और आप देखते हैं कि जुलाई 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो ये भी इसके बारे में याद रखिएगा आप लोग। और इसका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास कार्यों के लिए आर्थिक सहायता दे। तो आप देखेंगे कि इसके इंदरमीत गिल, ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 27 जुलाई 2022 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तिरासीवा, चौरासीवा, सतासीवा, नवासीवा। तो इसमें चौरासीवा मनाया गया है सीआरपीएफ का, ठीक है। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। सी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की बात हो रही है। 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। और फिर आप देखिए कि आगे चलकर इसमें 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में सुधार किया गया था, ठीक है। और आप देखेंगे तो इसकी बारे में ही पॉइंट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस किस तारीख को मनाते हैं आप लोग? विश्व हेपेटाइटिस दिवस की बात हो रही है इसमें 28 जुलाई, 29 जुलाई या 30 जुलाई, या आप देखिए कि 28 या 26 जुलाई। तो ये आप देखेंगे प्रतिवर्ष हर साल विश्व हेपेटाइटिस हेपेटाइटिस दिवस आपका 28 जुलाई को मनाया जाता है दुनिया भर में। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। और 28 जुलाई को हेपेटाइटिस को लेकर लोगों के बीच जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। और इस दिवस का अमेरिकन जेनेटिसिस्ट बरूच सैमुअल ब्लूमबर्ग की याद में मनाया जाता है। उन्होंने हेपेटाइटिस बी पर काफी महत्वपूर्ण रिसर्च भी किए थे। 28 जुलाई ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। पिथ, किस प्रथम भारतीय क्रिकेटर का नाम पर इंग्लैंड में किसी क्रिकेट स्टेडियम का नाम रखा गया है? ये आप देखेंगे कि सचिन तेंदुलकर, तेंदुलकर, कपिल देव, सुनील गावस्कर और सौरव गांगुली। तो इसमें आप देखेंगे सुनील गावस्कर के सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप सभी जानते होंगे कि 10 जुलाई उन्नीस सौ उनचास में मुंबई में इनका जन्म हुआ था।
सचिन को तो आप जानते ही होंगे, क्रिकेट का भगवान भी कहते हैं आप लोग। प्रतिवर्ष विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 25 जुलाई, 26, 27 जुलाई, 28 जुलाई, 29 जुलाई। तो आपका 28 जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस के रूप में मनाते हैं। और इसका उद्देश्य यही है कि जानवरों और पेड़ों का संरक्षण किया जा सके जो पृथ्वी के प्राकृतिक पर्यावरण से विलुप्त होने के कगार पर हैं। और इस साल की थी, थीम रखेगी forest and live livelihoods sustaining people and planet रखी गई है। और आप देखिए सबसे ज़्यादा हम ही नुकसान पहुंचाते हैं पर्यावरण को, तो 28 जुलाई आप लोगों को देखने को मिलेगी। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल टाइगर डे की बात हो रही है। छब्बीस, पच्चीस जुलाई, सत्ताईस जुलाई, उनतीस जुलाई और तीस जुलाई। आप लोगों से यहाँ एक और क्वेश्चन पूछना है कि भारत के किस राज्य को आप लोग टाइगर प्रदेश के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इस दिवस को प्रतिवर्ष इसलिए मनाया जाता है कि बाघों को संरक्षण देने, उनकी प्रजाति को विलुप्त होने से बचाने के उद्देश्य से। और इस साल की थीम रखी गई है India launch project tiger to revive the tiger population, यानी बाघों की आबादी बढ़ाने के लिए भारत प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया जाए, ठीक है, किया है, रखी गई इस बार की थीम, विषय की बात हो रही है। तो इसमें 29 जुलाई आप लोग याद रखिएगा। कौन सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक। तो ये गुजरात बना है। कौन? गुजरात बना है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और आप लोग जो प्रधानमंत्री मोदी साहब को देखते हैं ना और अमित शाह साहब को देखते हैं ना, ये गुजरात से ही आते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि प्रधानमंत्री मोदी साहब पहले गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और आपके अमित शाह साहब गृह मंत्री रह चुके हैं गुजरात के। 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है आपकी। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर नियुक्त हुए हैं? दिल्ली के, तो आप देखेंगे संजय अरोड़ा, सुभाष चौधरी, अमित श्रीवास्तव और रंजन बालिया। तो इसमें आप देखेंगे संजय अरोड़ा होंगे। और दिल्ली की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश है, नई दिल्ली इसकी राजधानी है। और आपको ये भी मालूम होगा कि विधानसभा में यहाँ 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 7 सीटें हैं। अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। अगला क्वेश्चन है, किस भाषा की मशहूर गायिका निर्मला मिश्रा का 21 साल की 81 साल की उम्र में डेथ हो गई है? तमिल, बंगाली, पंजाबी, कन्नड़। ये किससे जुड़ी हुई थी? ये आप देखिए बंगाल से जुड़ी हुई थी। कहाँ से? बंगाल, बंगाल से जुड़ी हुई थी। 2012 में इन्हें संगीत सम्मान और 2013 में संगीत महासम्मान बा और बा बंग विभूषण से सम्मानित किया गया था। इन्हें बालकृष्ण दास पुरस्कार से भी सम्मानित की जा चुकी थी निर्मला मिश्रा।
तो इनके बारे में जरूर याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि 21 अक्टूबर 1948 को इनका जन्म हुआ था और 31 जुलाई 2022 को इनकी डेथ हुई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति फिदेल वाल्देज रामोस का चौरानवे वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है? ये आप देखें कि फिलीपींस के थे, जापान के थे, फ्रांस के थे, ब्राजील के थे। तो ये थे फिलीपींस के। मनीला इसकी राजधानी है फिलीपींस की, ठीक है। ये ऑप्शन आप देखेंगे बिल्कुल सही है आपका। ए ऑप्शन ये एशिया में ही पड़ता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। कहाँ? एशिया में ही। कौन व्यक्ति हाल ही में प्रेस प्रेस सूचना ब्यूरो के नए महानिदेशक प्रधान निदेशक बने हैं? किसके? पीआईबी के। पीआईबी के महानिदेशक बने हैं, प्रधान महानिदेशक। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की बात हो रही है। तो इसमें आप देखेंगे आपके कौन है? आशीष प्रधान, सुरेश लोंगेवाला, सत्येंद्र प्रकाश, राजीव नंदा। तो इसमें आप, आप देखेंगे सत्येंद्र प्रकाश होंगे। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। इस तरह से जुलाई 2022 में जो भी घटनाएं घटी हैं उनसे जो क्वेश्चंस महत्वपूर्ण हो सकते हैं उन्हें भी हम लोग देख चुके हैं। अगले महीने में हम लोग जुलाई के बाद अगस्त आता है आपका, अगस्त महीने में जो आपकी घटनाएं घटी हैं उनसे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर भी एक ओवरव्यू हम लोग ले लेंगे, ठीक है। आप लोग पढ़ते रहिए, कोई सवाल हो, कुछ सुझाव हो, सलाह हो तो आप ज़रूर दे सकते हैं, ठीक है।